Hello everyone, welcome to my channel friends. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ garlic noodles की रेसिपी। बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है ये, और इस रेसिपी को देखने के बाद आप कभी नहीं कहेंगे कि हमने घर पर नूडल्स बनाए थे और वो चिपके चिपके बने हैं। तो चलिए कुछ स्पेशल टिप्स के साथ शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले मैंने ले लिया है एक भगोना, उसमें मैंने डाल दिया है एक लीटर पानी। हाफ स्पून में इसमें सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। पानी को बॉईल होने देते हैं पाँच मिनट तक। और ये देखिए हक्का नूडल्स मैंने ले लिए हैं, इसको मैंने ऐड कर दिया है एकदम उबलते हुए पानी में। एक मिनट तक हम इसे इसमें रखेंगे और उसके बाद तुरंत गैस बंद कर देंगे। और इसको अब मैं ड्रेन कर लूंगी। ड्रेन करने के बाद हम तुरंत इसके ऊपर डालेंगे एकदम चिल्ड पानी। ये देखिए चिल्ड पानी के तुरंत बाद हम इसके ऊपर ऐड करेंगे हाफ स्पून रिफाइंड ऑयल और अच्छे से फॉक की हेल्प से अच्छे से इस तरीके से मिला देंगे। इस तरीके से आप बनाएंगे तो कभी भी चिपकेंगे नहीं नूडल्स। ये ले ली है मैंने एक बड़ी कढ़ाई, कुछ तैयारी मैंने कर ली है। देखिए शिमला मिर्च मैंने लंबी लंबी कट कर ली है, पत्ता गोभी है, गार्लिक है खूब सारा, और थोड़ा सा अदरक, हरी मिर्चें हैं और प्याज है। ये देखिए थोड़ा सा मैंने तेल ऐड कर दिया है कढ़ाई में। सबसे पहले मैंने ऐड कर दिया है इसमें गार्लिक। तेज गैस पर हमें इसे करना है, हल्का सा गोल्डन होते ही तुरंत मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अदरक और हरी मिर्चें। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है प्याज, थोड़ा सा सौटे करेंगे और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ शिमला मिर्च और पत्ता गोभी। गैस की फ्लेम हमें एकदम हाई रखनी है और कंटिन्यू इसे चलाते रहना है। देखिए कुछ तैयारी मैंने की है। ये ले लिया है मैंने विनेगर, सोया सॉस मैंने ले लिया है, ये मैंने टोमेटो सॉस, ग्रीन चटनी ले ली है मैंने, और ये ब्लैक पेपर और सॉल्ट। अब हम इसमें स्टार्ट करते हैं इन चीज़ों को डालना। सबसे पहले मैंने डाला है विनेगर और कंटिन्यू इसे चलाते रहेंगे। तुरंत बाद ऐड कर देंगे इसमें सोया सॉस। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं tomato sauce, green chilli sauce, और अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें ये बॉइल्ड नूडल्स डाल देंगे और फॉक की हेल्प से इसे इस तरीके से फटाफट मिलाएंगे। बहुत ज़्यादा देर इसे रखा नहीं छोड़ना है हमें। ये देखिए फॉक की हेल्प से फटाफट फटाफट हमें इसे मिला लेना है। फॉक से मिलाइएगा, बहुत अच्छे से उससे ये खुल जाते हैं और बिल्कुल भी चिपकते नहीं हैं। ये देखिए बिल्कुल अलग अलग हैं नूडल्स, चिपके नहीं हैं हमारे बिल्कुल भी। अब लास्ट में हमें इसमें ऐड करना है सॉल्ट और ब्लैक पेपर। ये देखिए सॉल्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए अच्छे से इसे एक बार फिर से मिक्स करेंगे और लीजिए नूडल्स हमारे एकदम तैयार हैं। आप इसे सर्व कर सकते हैं छोटी सी भूख के लिए या जब आपका बहुत स्पेशल सा कुछ खाने का मन करता हो, जैसा कि सब बच्चों को बहुत पसंद है ऐसी चीज़ें, तो ऐसी रेसिपी आप ट्राई कर सकते हैं घर पे। Thank you so much friends for watching my channel. Bye bye.